शेहरों में घूमने का तरीका बदल रहा है अब सिर्फ गाडियों पर निर्भर रहने का जमाना गया आज परिवहन का एक नया योगा रहा है माइक्रो मोबिलिटी यह क्रांती, छोटे, फुर्तीले वाहनों जैसे साइकिल और इलेक्ट्रिक स्कूटर के इर्ध-गिर्ध केंद्रित है यह विकल्प पारंपरिक परिवहन विधियों का एक सुविधा जनक, किफायती और परियावरण के अनुकूल विकल्प प्रदान करते है माइक्रो मोबिलिटी केवल एक चलन नहीं है यह मैं दिके एक केकी है यह एक जरूरत है यह विशेश रूप से युवा शेहरी लोगों के बीच लोग प्रिया है वे लचीलेपन और उप्योग में आसानी की सरहना करते हैं यह आजादी और सुविधा है जो माइक्रो मोबिलिटी प्रदान करती है इस माइक्रो मोबिलिटी प्रांती के केंदर में टेकनोलोजी है GPS ट्रैकिंग और मोबाइल अप्स ने इन सेवाओं को और अधिक सुलब बना दिया है अपने स्मार्ट फोन पर कुछ ही टैप से आप पास की बाइक या स्कूटर का पता लगा सकते हैं अब खुले पैसे के लिए जूजने की जरूरत नहीं है यह सेवाओं को सुरक्षित और अधिक कुशल बना रहा है स्मार्ट लॉक और जीपिएस ट्रैकिंग चोरी को रोकने में मदद करते हैं बाइक शेरिंग दुनिया भर के शेहरों में एक जाना पहचाना नजारा बन गया है चमकीले रंग की बाइक से भरे डॉकिंग स्टेशन गली के कोनों पर दिखाई देते हैं जो लोगों को आने और सवारी का आनंद लेने के लिए आमंतरित करते हैं इस सरल अवधारणा का शेहरी गतिशीलता पर गहरा प्रभाव पड़ा है जिससे लोगों को परिवहन के एक व्यभार्य साधन के रूप में साइकिलिंग को अपनाने के लिए प्रोचसाहित किया गया है बाइक शेरिंग के कई फायदे हैं यह घूमने का एक किफायती और स्वस्थ तरीका है जो ट्रैफिक की भीड को कम करता है और शारीरिक गतिविधी को परहावा देता है बाइक शेरिंग कार्बन उत्सरजन को कम करके एक हरित वातावरण में भी योगदान देता है चूकि शेहर अधिक टिकाव बनने का प्रयास करते हैं इसलिए हमारे पर्यावरणिय पदचिहन को कम करने में बाइक शेरिंग एक महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगा इलेक्ट्रिक स्कूटर शेहरी परिद्रिश्यों के जरिये तेज रफतार से आगे बरहना इलेक्ट्रिक स्कूटर ने शेहरों में तहलका मचा दिया है जो शेहरी वातावरण को निविगेट करने का एक रोमांच कारी और सुविधा जनक तरीका प्रदान करते हैं उनका छोटा आकार और इलेक्ट्रिक मोटर सवारों को ट्रैफिक के माध्यम से आसानी से आगे बरहने की अनुमती देते हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर के उप्योग में आसानी और सामर्थ्य ने उन्हें अविश्वस्निय रूप से लोगप्रिया बना दिया है हाला कि इलेक्ट्रिक स्कूटर के तेजी से बरहने से चुनौतियाओं भी आई हैं सुरक्षा और फुटपात पर अविवस्था के बारे में चिंताओं ने कई शहरों में बहस छेड़ दी है भाग पांच दक्षता और स्थिरता के लिए एकी करण जबकि बाइक शेरिंग और इलेक्ट्रिक स्कूटर अलग-अलग लाभ प्रदान करते हैं उनकी असली क्षमता उनके एकी करण में निहित है एक सहज परिवहन प्रणाली की कल्पना करें जहां आप अपनी आवश्यक्ताओं और वरियताओं के आधार पर परिवहन के साधनों के बीच आसानी से स्विच कर सकें वास्तव में कुशल और टिकाव शहरी गतिशीलता पारिस्थितिकी तंत्र बनाने के लिए यह एकी करण को प्राप्त करने में प्रोध्योगी की महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी मोबाइल एप्स उप्योग करताओं को विभिन परिवहन विकल्पों की उपलब्धता के बारे में वास्तविक समय की जानकारी प्रदान कर सकते हैं जिससे वे अपनी यात्रा की कुशलता पूर्वक योजना बना सकते हैं एकी कृत भुप्तान प्रणालियां उप्योग करता अनुभव को सरल बना सकती हैं जिससे कई खातों या सदस्यताओं के बिना परिवहन के साधनों के बीच स्विच करना आसान हो जाता है भाग छह भविश्य की एक जलक, माइक्रो मोबिलिटी और शहरी स्वर्ग शहरी गतिशीलता का भविश्य ऐसे शहर बनाने के बारे में हैं जो लोगों के लिए डिजाइन किये गए हो कारों के लिए नहीं इस परिवर्तन में माइक्रो मोबिलिटी केंद्रिय भूमिका निभाएगा समर्पित बाइक लेन की कलपना करें जो शहर के हलचल भरे केंद्रों से होकर गुजरती हैं इलेक्रिक स्कूटर चारजिंग स्टेशन पूरे शहरी क्षेत्रों में आसानी से स्थित हैं और सार्वजनिक परिवहन नेट्वर्क के साथ सहज एकी करण हैं भविश्य का यह दृष्य इतना दूर की कौडी नहीं है जैसे जैसे दुनिया भर के शहर माइक्रो मोबिलिटी की क्षमता को अपना रहे हैं हम बुनियादी धांचे, प्रौध योगी की और उप्योग करता अपनाने में उलेखनीय प्रगती देखने की उम्मीद कर सकते हैं परिवहन के प्रती अधिक टिकाव और जन केंद्रित द्रिश्टिकोन की ओर यह बदलाव हमारे शहरी परिद्रिश्यों को फिर से परिभाशित करेगा जिससे शहर सभी के लिए अधिक रहने योग्य, कुशल और सुखद बनेंगे